मुझे याद है कि जब मैंने सात जनवरी को ज्वाइनिंग किया था, सात जनवरी मार्केटिंग इंस्पेक्टर के तौर पर दो हज़ार सत्रह की बात है, तो मार्केटिंग इंस्पेक्टर के तौर पर मैंने ज्वाइन किया था और मेरी पहली सैलरी आई थी मई के महीने में, मई 2017 में आई थी। तो मोबाइल में मेरे एक घंटी बजी, ट्रिंग। <laughs> मैंने मोबाइल देखा तो उसमें आ, जो गवर्नमेंट का मैसेज था कि thirty nine thousand credited in your account. चूँकि तीन महीने हो गए थे, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, फरवरी, मार्च, अप्रैल, तो इन तीनों महीने की सैलरी हर एक दिन के अंतराल पे आई। मई में एक दिन घंटी बजी, मैसेज आया, अगले दिन फिर घंटी बजी, मैसेज आया, तीसरे दिन फिर आया। तो इस तरह से लगभग एक लाख बीस हजार रुपए तीन दिनों में मेरे खाते में आए थे। और वो सिर्फ पैसे की खुशी नहीं होती है, जैसे आपको भी कभी वो मैसेज आएगा ना तो वो पैसे की खुशी नहीं होती है, वो बहुत ही अंदरूनी खुशी होती है। वैसी खुशी तो इंसान कितना भी पैसा कमा ले वो खुशी नहीं हासिल कर सकता जो अपनी मेहनत से हासिल की गई नौकरी का जो पहला मैसेज आता है, है ना, इतना thousand credited in your account, वो एक सपने जैसा होता है। क्योंकि जब हम उसे पाए नहीं रहते हैं तो पूरा सपना ही लगता है। जब वो चीज मिली नहीं होती तो एकदम सपना लगता है। लोग कहते हैं ना कि सरकारी नौकरी मिल किसको रही है, अच्छा ये भी कहते हैं कि सरकारी नौकरी कोई छोड़ता है क्या, तो सरकारी नौकरी का कितना महत्व है। लेकिन वो सरकारी नौकरी मुझे आसानी से नहीं मिली थी। बालू में से तेल निकल गया था, खुद मेरा तेल निकल गया था। वो एक नौकरी मार्केट इंस्पेक्टर की पाते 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 मेरा सब कर्म हो गया था। मैं किसी से ये नहीं कहता था कि मेरी नौकरी लग गई। मैं किस कोई भी पूछता था तो मैं बोलता था कि ये नौकरी नहीं लग गई है, मेरी जान बच गई है। तो वो जान बचने जैसा था। आप भगवान आपके जीवन में अगर वो दिन देगा तो आप भी समझेंगे कि ये नौकरी नहीं लगी है, जान बच गई है। <laughs> ऐसी जद्दोजहद जो महामारी में चल रही है, आने वाले समय में खराब होने वाली चीजें है ना। ऐसे में हम सभी को ये नहीं देखना चाहिए कि नौकरी ए ग्रेड की है, बी ग्रेड की है। ए ग्रेड की, बी ग्रेड की नौकरियां 300, 400, 500 निकलती हैं, लेकिन ये एक मौका है कि तृतीय या चतुर्थ श्रेणी की जो नौकरियां हैं वो हजारों की संख्या में निकलती हैं। तो पहले हम जान बचा लें, फिर इच्छित नौकरी भी कर लेंगे। जब हमारी जान बच जाएगी, है ना, तो हम इच्छित नौकरी भी कर लेंगे, अपने सपने भी पूरे कर लेंगे। हम सबके लिए जान बचाने का समय है। और इस समय जो भी नौकरियां आ रही हैं, चाहे लेखपाल हो या आने वाली हैं, लेखपाल हो या फिर यूपीएसआई हो, जो भी नौकरियां आने वाली हैं या जो भर्तियां होने वाली हैं, सुपर टेट हो, तृतीय चतुर्थ श्रेणी की जितनी भी नौकरियां हैं, वो हमें जान बचाने का मौका देने वाली हैं। मैं चीज इतने दावे से क्यों कह रहा हूं?
बीजेपी सरकारें जिस भी राज्य में रहें वहां का एक विशेष लक्षण रहा है कि चुनाव के ठीक पहले भर्तियां होती हैं। 2022 में चुनाव है और सारी की सारी भर्तियां 2021 में की जाएंगी। ये मैं अपने अनुमान से कह रहा हूं, कोई दावा भी नहीं है। मुझे लगता है कि 2022 में चुनाव है तो 2021 में सारी भर्तियां भरी जाएंगी और एक पे एक भरी जाएंगी। और 2020 के लास्ट में जो परीक्षाएं स्टार्ट होने वाली हैं उन सभी के रिजल्ट आप देखिएगा मार्च 2022 से पहले आ जाएंगे। तो ये इस समय जो भी भर्तियां होने वाली हैं वो जान बचाने का एक मौका देने वाली हैं। इसलिए मैं कहता हूं नौकरी हासिल कर लीजिए, सपने फिर पूरे होंगे। तो मैंने कहा कि जब मेरी नौकरी लगी थी तो वो मेरे लिए जान बचने जैसा था। आ, <clears throat> मैंने कभी किसी को दोष नहीं दिया। इलाहाबाद में पढ़ा, घर से बनारस घर है, सबसे पहले इलाहाबाद में आया, दो तीन साल इलाहाबाद में रह के पढ़ाई किया मैं। वो सामान्य पृष्ठभूमि का था, अधिकतर क्लासेस में थर्ड डिवीजन ही पास होता था। <laughs> नाइन्थ दो बार फेल था, तो बहुत ज़्यादा सपने भी नहीं थे। हाँ, ये है कि अफसोस काफ़ी था ग्रेजुएशन करने के बाद, क्या पढ़ाई लिखाई किया नहीं हूँ, क्या करूँगा भविष्य में, अब ज़्यादा समय भी नहीं बचा है, थोड़ा और दिन बीतेगा, शादी वादी हो जाएगी, बच्चे हो जाएंगे, ज़िंदगी तो ऐसे ही खराब हो जाएगी। गांव में थोड़ा खेत है, जाके खेती कर लेता, अगर कुछ नहीं करता तो क्या करता, गांव में खेती करता। हालांकि खेती बुरी चीज़ नहीं है। आज मेरा मन बहुत तेजी से करता है कि मैं गांव जाऊं और थोड़ा अपनी खेती पर ध्यान दूं, मुझे पता नहीं क्यों खेतों से लगाव है। तो उस समय मैं इलाहाबाद तीन साल रहा, एक कोचिंग भी कर लिया था जनरल स्टडीज के लिए थोड़ा बहुत। उसके बाद दिल्ली चला गया, दिल्ली भी कोचिंग किया। तो मैं कोचिंग करके घर आ गया था। पिताजी मुझे बुला लिए कि खर्चे बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, चलो आ जाओ। पिताजी के भी साधारण इनकम वाले व्यक्ति थे, उनके ऊपर भी जिम्मेदारियां थी। मैंने घर आ गया, मैंने जिद नहीं किया, मैं घर आके पढ़ाई करने लगा। शादी भी हो गई, शादी के बाद जिम्मेदारियां बढ़ गई, साल बीता, दो साल बीता। अच्छा, मेरे पिताजी कभी पैसे ही नहीं देते थे। दिल्ली से आ गया, शादी हो गई, शादी के बाद तीन चार साल बीत गए, उन्होंने कभी पैसे ही नहीं रखे मेरे हाथ में, कभी नहीं रखे। कहानी सुन लीजिए, काम के बाद भी हो जाएगी, ये भी बकवास नहीं है, ये भी ज्ञान है एक। तो पिताजी ने कभी पैसे नहीं दिए, उसके लिए मैं उनका शुक्रगुजार हूं। अगर वो पैसे देते मुझे, हालांकि वो डिग्री कॉलेज में इंग्लिश विभाग के रीडर हैं, अगर वो मुझे पैसे दिए होते तो शायद मैं मनोरंजन में ज्यादा व्यस्त हो जाता। उन्होंने पैसे नहीं दिए, मेरे हाथ बांध रखे थे। और यही रीजन था कि जब तक मैं दिल्ली से लौटा और जितना दिन मैं बनारस में अपने घर में रहा, मैं कभी घर से बाहर नहीं निकला। ये बात मेरे माँ बाप भी जानते हैं, कभी नहीं निकलता था, कमरे में से झांकता ही नहीं था, अपने कमरे में सुबह से शाम, सुबह से शाम, सिर्फ अपने कमरे में, किसी से मतलब नहीं। बनारस के लोगों को पता ही नहीं था कि alok Singh अपने घर में आ गए हैं, किसी को नहीं पता था, क्योंकि बाहर निकलूंगा तो लोग पूछेंगे भी कि दिल्ली तो तुम गए थे, क्या हुआ, लौट आए, ऐसे लोग पूछते हैं ना। तो एक तो सवालों का भी जवाब देना मुश्किल हो जाता है, तो मैं नहीं निकलता था। शादी होने के बाद जिम्मेदारियां थोड़ी बढ़ती हैं, है ना, अपना और अपने साथी का रख रखाव, एवरीथिंग, जिम्मेदारियां बढ़ जाती हैं।
पढ़ाई तो कर ही रखा था काफ़ी सालों से, क्या करूं, तो दिमाग में किसी ने सलाह दी कि एक कोचिंग चलती है, जाके पढ़ा लो, कुछ खर्चे निकल जाएंगे। पिताजी पैसे देते नहीं थे, माँ पैसे देती थी, मेरी माँ हर महीने कुछ ना कुछ पैसे दे देती थी, लेकिन वो पर्याप्त नहीं होता था। तो मैं एक कोचिंग में गया, इंटरव्यू दिया, कोचिंग वाले ने कहा कि आ, मुझे कॉल बैक नहीं किया, कहा कि आप जाइए, हम आपको जरूरत होगी तो कॉल बैक करेंगे। नहीं किया उन्होंने, जो भी समझा। उसके बाद एक और कोचिंग में ज्वाइन गया, Demo Classes ली कि देखिए मैं अच्छा पढ़ा रहा हूँ, उन्होंने भी नहीं दिया। इत्तेफाक से एक कोचिंग ने मुझे मौका दिया। आ, उन्होंने कहा कि आपको नब्बे रुपये प्रति घंटे हम देंगे और हफ्ते में तीन से चार दिन क्लासेस देंगे, दो या तीन। इस तरह से चार से पाँच हज़ार मंथली मैं वहां से कमा लेता था। और यकीन मानिए उस पाँच से छः हज़ार या चार से पाँच हज़ार जब मंथली मिलते थे तो कभी उससे शिकायत नहीं रहती थी, कभी भी नहीं। उन पैसों से मैं अपनी सारी ज़रूरतें और अपने परिवार की पूरी कर लेता था। बहुत खुशी होती थी जब वो लिफाफा ऑफिस से मिलता था ना सैलरी वाले दिन, तो चार पाँच छः हज़ार जो भी अंदर होते थे उसको देखकर बहुत खुशी मिलती थी। लेकिन हाँ, उस सरकारी नौकरी वाले सैलरी की खुशी नहीं थी, वो कहीं न कहीं से अनिश्चित रूप में वो जॉब करना पड़ रहा था, वो कोई सपना नहीं था मेरा, लेकिन फिर भी उससे आवश्यकताएं पूरी होती थी, इसलिए साल दो साल पढ़ाया। इसी बीच मेरा बेटा हुआ, बेटा हुआ तो समस्या बढ़ गई, खर्चे बढ़ गए, घर में तनाव बढ़ने लग जाता है। जब हम एक हों तो अच्छा रहता है, एक से दो हो जाएं तो थोड़ी समस्या बढ़ती है, दो से तीन हो जाएं तो समस्या कहीं ज्यादा बढ़ जाती है। काफी घर में जो मनोवैज्ञानिक प्रभाव आने लगते हैं, सोच और मानसिकता में बदलाव आने लगते हैं, असुरक्षा की भावना लोगों में घर करती है, ये नॉर्मल है, स्वाभाविक है ये। अब उसके चलते घर में तनाव बढ़ा, जरूरतें पूरी नहीं कर पा रहा था मैं। एक बच्चा पैदा होता है तो ढेर सारे खर्चे लेकर पैदा होता है, <laughs> उसके खर्चे आपसे और मेरे से ज्यादा होते हैं, <laughs> मानते हैं ना। तो उस बीच घर में तनाव भी बढ़ा थोड़ा सा। अब जद्दोजहद ज्यादा हो गई नौकरी की। देने को तो मैं पीसीएस का इंटरव्यू भी दे रखा था, लेकिन किसी में सेलेक्ट नहीं हो रहा था। जद्दोजहद बढ़ गई काफी। लेकिन बेटा एक होता है, मैं थोड़ा लक मानता हूं, बेटा आया तो लेकर आया कुछ। उसके आने के दो से तीन महीनों बाद ही एक कॉल लेटर आया इंटरव्यू का, और मैंने लोअर पीसीएस का था, उन दिनों लोअर पीसीएस के जो पदों की भर्ती लोक सेवा आयोग द्वारा होता था उत्तर प्रदेश। इंटरव्यू दिया जाके, पता नहीं क्यों मन में एक उम्मीद की किरण थी कि अब हो जाएगा, मेरा बेटा आया है अब ये हो जाएगा, एक नौकरी मिल जानी चाहिए। बड़ा आश्वस्त हो गया था मैं। और दो इंटरव्यू के दो से तीन महीने बाद रिजल्ट आया। रिजल्ट कैसे आया उसकी भी एक कहानी है।
मैं उन दिनों एक फेसबुक का ग्रुप चलाता था। फेसबुक ग्रुप का नाम था यूपीपीएससी टारगेट, है ना। उसमें लगभग उन दिनों डेढ़ से दो लाख फॉलोअर थे और बड़ा सम्मान करते थे मेरा, काफ़ी प्रेम करते थे। वो केवल सम्मान नहीं था, काफ़ी प्रेम करते थे। उसके बारे में बहुत ज़्यादा बताने का समय नहीं है। तो उन दिनों ग्रुप में चलाता था तो सभी लड़के जानते थे कि मैं बहुत संघर्षशील था, बहुत परेशान था अपनी लाइफ में। अधिकतर लड़के जानते थे जो ग्रुप में थे, फेसबुक ग्रुप में। सभी को इंतजार था कि alok Singh का रिजल्ट देखते हैं आ जाता है कि नहीं। ग्रुप में तमाम पोस्ट हो रखे थे कि alok Singh का रिजल्ट आता है कि नहीं। बहुत से लोग, अच्छा उन दिनों जो मैं ग्रुप चलाता था उनमें से हजारों लोग इंटरव्यू दिए थे और उस ग्रुप में सिलेक्शन लगभग 300 से 350 सिलेक्शन हुए थे उस ग्रुप में। वो अलग ग्रुप था, चलिए हटाइए। तो सवेरे से ही चर्चा होने लगी कि आज लोअर पीसेस का रिजल्ट आने वाला है। दिन था 15 फरवरी, 15 फरवरी का दिन था। सब कह रहे थे रिजल्ट आने वाला है, शाम को कितने बजे आएगा। 3 बज गए, शाम को 4 बज गए। मेरी बेचैनी बढ़ती जाए, क्या करूं क्या करूं, क्योंकि मैं इतना तंग आ गया था लाइफ में तमाम छोटी छोटी खर्चों, तमाम छोटी छोटी टेंशन से कि बहुत जिंदगी नर्क जैसी अब होने लगी थी धीरे धीरे। मतलब कि इस स्थिति से हे ईश्वर बाहर निकाल दो, हे ईश्वर मुझे इस स्थिति से बाहर निकालो, मेरे हाथ पैर को थोड़ा खोलो, मैं अभी कुछ करना चाहता हूं, बाहर निकलना चाहता हूं, अपने तरीके से जीना चाहता हूं। न पॉकेट में पैसे हैं, न कोई इच्छा है जो पूरी हो रही हो, कैसे जिया जाए, क्योंकि जिंदगी सिर्फ खाने के लिए नहीं मिली है, अपने हाथ पैर थोड़े खुले होने चाहिए। तो मैं उस दिन काफी कसमसा गया था, सुबह से लेकर शाम तक, कभी इस करवट लेटता था, कभी उस करवट लेटता था। फेसबुक ग्रुप तो देखता ही नहीं था, पता नहीं क्या क्या पोस्ट करेंगे, और ज्यादा धड़कन बढ़ जा रही थी। शाम को 5 बज गए, 6 बज गए, हल्ला हो गया कि अब रिजल्ट आने वाला है। मैं घर से बाहर निकल गया, अपनी बाइक उठाया, घर से बाहर निकल गया, बनारस घूमा, पूरा बनारस घूमा उन दिनों, इधर उधर घूमता रहा। मैं अपने भाई से कह दिया कि यार रिजल्ट जब भी आएगा तो मुझे बता देना, मैं अपने से नहीं देखना था, हिम्मत ही नहीं होती थी कि रिजल्ट देखा जाए, इतनी ताकत ही नहीं थी। अच्छा, वो बड़ा भावुक क्षण होता है। अब 5 से 6 बज गए, 6 से 7 बज गए, मैं भाई को फोन किया कि क्या हुआ, रिजल्ट आ गया? मुझे लगा कि नहीं बता रहा है, कहीं ऐसा तो नहीं कि आ गया और मेरा रोल नंबर नहीं है रिजल्ट में। तो मैंने पूछा आया, उसने बोला नहीं। फिर मैं बाहर घूमता रहा, घर नहीं लौट रहा था। उसके बाद 8 बजे मैंने ग्रुप देखा, बाहर ही था अभी, ग्रुप में देखा कि रिजल्ट आ गया, रिजल्ट आ गया है। मैंने फेसबुक ग्रुप बंद किया, कहीं से कोई रोल नंबर नहीं चेक किया अपना। उसके बाद मैं अपनी बाइक लेके घर लौटने लगा। जैसे ही मेरा घर आया, मैं अपनी बाइक अपनी गली में लेके गया। भाई मेरा ऊपर खड़ा होकर मुझे टुकर टुकर देख, देख रहा है, रेलिंग के पास, दो तले का घर है, दूसरे तले पे खड़ा होकर देख रहा है, देखता जा रहा है। मैं उसको देख रहा हूँ। मेरी बाइक जैसे जैसे गेट के पास जा रही है, मेरे घर में जो गेट लगा था, जैसे जैसे गेट के पास जा रही है, मैं उसको देख रहा हूँ, फिर नीचे देख रहा हूँ, फिर उसको देख रहा हूँ। एक्चुअल में वो खड़ा था, वो रिजल्ट उस समय देख रहा था कि बताऊं। तो मैंने उससे चिल्लाकर पूछा कि कुछ बताओ यार, क्या हुआ? उसने कहा हो गया। <laughs> तो ये जो समाचार होता है ना, ये खबर सुनने के लिए कान तरस जाते हैं, जैसे सूखी धरती पर एक बूंद पानी पड़ जाए ठंडा। और उस दिन तो घनघोर बरसात हो गई थी। जब मैं रिजल्ट सुना तो <laughs> आंखें एकदम भरभरा गई उस दिन। हम्म, कमरे में पहुंचा लगा रोने। <laughs> माँ समझाई, पत्नी समझाई कि चलो सब अच्छा होगा, परेशान मत हो। तो ये होती है सरकारी नौकरी। पैसा एक अलग बात होती है। हमारे उत्तर भारत के जिन छोटे-छोटे समाजों में हम रहते हैं ना, सरकारी नौकरी क्या करती है, लोगों को हमें देख, हमें देखने का नजरिया चेंज कर देती है। लोग हमें दूसरे नजरिए से देखने लगते हैं। मंथली सैलरी उतनी मायने नहीं रखती जितना हमारे छोटे-छोटे समाज में, छोटे-छोटे गांव में हमारे आसपास रहने वाले लोगों का नजरिया होता है। हम उनसे छुटकारा नहीं पा सकते, जिंदगी पर नहीं पा सकते। क्यों? क्योंकि वो हमारा मूल है ना, हम वहीं पैदा हुए हैं। तो जिस दिन हम वहां प्रूफ कर देते हैं, जिंदगी लगता है अरे सफल हो गई यार, तीस चालीस हजार मिला है, डजेंट मैटर, कुछ मिला तो हमने प्रूफ किया, सरकारी नौकरी मिल किसको रही है। तो ये जो बावन सौ पद लेखपाल वाले आए हैं, मेरे साथियों, भाइयों, बहनों, दोस्तों, ये जिंदगी बचाने के लिए आए हैं। जब बीईओ का फॉर्म आया था तो तेरह लाख फॉर्म भरे गए थे, बीडीओ का, बीडीओ का, इसमें लगभग पंद्रह लाख फॉर्म भरे जाएंगे, लेकिन बावन सौ ही पद है। पंद्रह लाख जो बच्चे फॉर्म भरेंगे उनमें से बावन सौ ही सेलेक्ट किए जाएंगे। ये कितना महत्व रखती है आने वाले दिनों के लिए, सोच के देखिए। जबकि प्राइवेट क्षेत्र में लगातार छटनी होनी है, सरकारी क्षेत्र में बहुत ज्यादा नौकरियां अभी नहीं आनी है, लेकिन जो आ रही हैं वो हमारे लिए एक तरह से सोना बरसने जैसा है। इसको गंवाने की सोचना भी नहीं चाहिए। अपना सर्वस्व इस पे न्यौछावर होना चाहिए। लॉकडाउन में हम पढ़े हैं, लेकिन एक छात्र कब लॉकडाउन से बाहर होता है? एक संघर्षशील सामान्य पृष्ठभूमि का जो छात्र है वो लॉकडाउन में कहाँ है? मैं तो मानता ही नहीं हूं, वो तो हमेशा लॉकडाउन में है। एक संघर्ष में, जैसे मैं लॉकडाउन में था, मैं लॉकडाउन में ही था, तो आप भी आज लॉकडाउन में हैं। आपके लिए लॉकडाउन खत्म नहीं होने वाला है जब तक कि आप खुद को प्रूफ नहीं कर देंगे। तो लॉकडाउन से छुटकारा पाने का मौका है, प्रूफ करो खुद को, बाहर निकलिए इस स्थिति से, इस दलदल से। तो हमारे संस्थान ने आपके प्रेम विश्वास से जो भी नाम कमाया है, हम अपने कर्मचारियों को भी शुक्रिया इसमें कहना चाहते हैं। हमारे से जुड़े हुए जो चालीस, पैंतालीस, पचास लोग हैं, हम इनको भी शुक्रिया करना चाहते हैं, क्योंकि आज हम जो भी सर्विसेज प्रोवाइड कर पा रहे हैं एजुकेशन से रिलेटेड, वो हम अकेले नहीं कर पा रहे हैं। हमारे साथ जुड़े टीचरों, हमारे साथ जुड़े कर्मचारियों, जो अपनी छोटी-छोटी इच्छाओं और आकांक्षाओं के चलते इस इंस्टीट्यूट से जुड़े हैं, सभी हमसे बहुत प्रेम करते हैं, हम उनसे बहुत प्रेम करते हैं। सभी मेरे परिवार जैसे होते हैं, एकदम एकदम अपनापन। यहाँ कोई नौकर नहीं है, कोई मालिक नहीं है। तो ऐसे इंस्टीट्यूट में किसी का भी पढ़ना एक सौभाग्य की बात मानता हूं। हमारे जैसे इंस्टीट्यूट में किसी में कोई झगड़ा नहीं, कोई मतभेद नहीं है, हम लोग झूठ नहीं बोलते आपस में, ना आपसे। जो कहते हैं पूरा करने का प्रयास करते हैं। किस प्रोग्राम और किस संगठन में कमियां नहीं होती हैं, लेकिन उसके बावजूद आपने कितना प्रेम दिया है। जिन लोगों ने आलोचनाएं की, सुझाव दिया, हमारे अंदर कमियां दिखाई, हम उनका भी साधुवाद देते हैं, उनका भी धन्यवाद देते हैं। उन लोगों ने हमेशा कमियां बताकर सुझाव भी बताए। अच्छा, कमियां बताने वाले कम है, कमियों के साथ सुझाव लिखने वाले हमेशा हमारे इंस्टीट्यूट में ज्यादा रहे हैं। सुझाव भी बताते हैं कि इसको ऐसे कर लीजिए। हम भी तो सीख ही रहे हैं, अभी साल दो साल के हैं, हमारा इंस्टीट्यूट अभी डेढ़ साल का है। कुछ लोग पूछते हैं आपके इंस्टीट्यूट ने कितना रिजल्ट दिया, अरे डेढ़ साल में रिजल्ट ही कितना आया, आने तो दीजिए। जिस दिन एक भी रिजल्ट आया तो हम डंका बजाएंगे यहीं पे, आप देखिएगा काफी रिजल्ट आएंगे, रिजल्ट की कमी नहीं रहेगी। हमने मेहनत की है बहुत ज्यादा, हमारे से जुड़े हुए अध्यापकों ने मेहनत की है, जो डिपार्टमेंट नोट्स तैयार करती है उन्होंने दिन रात मेहनत की है। आप में अगर लगन है, हमने कहा ना असफलता के लिए आप उत्तरदायी हो, सफलता का श्रेय तो सभी लेंगे। तो अगर आप में लगन है, परिश्रम है, हमारा सहारा अगर आप पाए हैं, थोड़ा सा उठ जाएंगे, यकीन मानिए, बशर्ते आप में लगन हो। हम अपनी कमियों को आपके सुझाव से लगातार दूर करने का प्रयास कर रहे हैं और भविष्य में करेंगे, आपके सुझाव से करेंगे। हम खुद को बेहतर बनाने का प्रयास कर रहे हैं। ये जद्दोजहद आपके लिए ही नहीं, हमारे लिए भी है। ऑफलाइन का मार्केट बिल्कुल टूट गया, खत्म हो गया। आने वाले छह महीने तक उनका कोई मार्केट नहीं है। वो भी आएंगे ऑनलाइन, आ ही रहे हैं धीरे धीरे, पूरी तरह से अब आएंगे, सभी आएंगे, सबका स्वागत है यहाँ पर। जो शुरुआत मैंने की थी आज उस क्षेत्र में सभी आ रहे हैं। आप देखेंगे जितने भी इंस्टीट्यूट हैं, इसमें सबसे पहले शुरुआत करने वाले alok singh ही थे, तो बाकी सभी लोगों का स्वागत है, आए। लेकिन जिस दक्षता और जिस कम शुल्क में हमारा इंस्टीट्यूट आपको प्रोवाइड कर देता है, बाकी इंस्टीट्यूट से सोच भी नहीं सकते, बशर्ते जो गुणवत्तापूर्ण संस्थान है। मौका देखकर तो बरसात के मेढक रोज उठ जाते हैं, कितने लोग हम ही से अलग हुए, बरसात में टर टर करते हैं, इधर उधर आते हैं, फिर चले भी जाते हैं, उनकी हटाइए। लेकिन एक गुणवत्तापूर्ण संस्थानों की बात की जाए तो वो इस प्राइस में, इस फीस में आपको सर्विसेज शायद ही प्रोवाइड कर पाए, वो सोच भी नहीं सकते हैं। हम इस दिशा में लगातार प्रयास करते हैं कि कैसे फीस को और ज्यादा कम करके कैसे हम छात्रों की संख्या बढ़ाएं और उनको गुणवत्ता प्रदान करें। आखिर में दोनों तरफ के सहयोग से ही तो दुनिया चलती है। हमारा जो लेखपाल का जो बैच है वो स्टार्ट हो रहा है। पांच मई को लॉगिन आईडी सबको दी जाएगी। लॉकडाउन के चलते लॉगिन आईडी में देर हुआ, पांच मई को लॉगिन आईडी दी जाएगी और छह मई से कक्षाएं अनुरोध की जाएंगी। हम पूरा प्रयास करेंगे कि लेखपाल का जो एक बैच है, बावन सौ पदों में से पंद्रह सौ से ज्यादा भर्तियां हमारे इंस्टीट्यूट द्वारा हों, हमारे छात्रों में से हों। हम आने वाले तीन महीने पूरी टीम के साथ आपके लिए झोंकेंगे। हमारी जितनी भी टीम है, मैं स्वयं तो नहीं पढ़ाऊंगा, लेकिन मेरा नियंत्रण, निर्देशन और निगरानी सभी अध्यापकों पर, आपके नोट्स पर, आपके टेस्ट सीरीज पर लगातार बना रहता है और आगे भी बना रहेगा। हम सिद्ध करके दिखाएंगे कि जो तीन महीने का बैच चलेगा वो अभूतपूर्व होगा।
स्क्रॉलिंग में हमेशा चलता रहता है कि आपको कैसे एडमिशन लेना है किसी बैच में। कुछ मोबाइल नंबर होते हैं, कुछ व्हाट्सएप नंबर होते हैं, आप व्हाट्सएप करके एंट्री प्रोसेस जान सकते हैं, हमारी काउंसलर्स को कॉल कर सकते हैं। आइए, आपका इंतजार हो रहा है। फिर इसी तरह से कुछ छोटी-छोटी बातों के साथ आपसे रूबरू होऊंगा, मिलता रहूंगा। लॉकडाउन में पिछले एक महीने डेढ़ महीने मेरा भी लॉकअप रहा। मेरे से जुड़े हुए जितने भी अच्छे टीचर्स हैं, खासकर सिविल सर्विसेज के, वो भी लॉक हो गए दिल्ली में। ये समस्याएं थोड़ी बहुत रही हैं, खासकर पीसीएस और आईएएस बैच में जो क्लासेस इधर बीच रुक गई। पीसीएस बैच में तो क्लासेस गई हैं, आईएएस बैच में क्लासेस रुक गई हैं। आईएएस बैच की क्लासेस भी हमारे बैच के नियर अबाउट तीन से चार दिनों में से शुरू करने का प्रयास है, क्योंकि यहाँ पर प्रशासन को छूट दे रहा है। हम जिस शहर में रहते हैं वो ऑरेंज जोन में आ चुका है, ठीक है। तो आईएएस बैच की क्लासेस भी शुरू होंगे। इजाजत दीजिए, नमस्कार।